कि आई आउब अच बहुत से भक्तों ने भगवद शरणा गती ली हैं कि उन्ह सबको क्या करना है कि कि उन्हें जो मंत्रप्राप्त हुए हैं उन मंत्रों का जाप करना है उन मंत्रों का भजन जितना कर सकें कर सकें और सभी वैश्णव जनों को कंठी गले में सदैवधारन करनी है ध्यान रखना जो जो भी दिख्षित हुए हैं उनका कंठ प्रदेश कभी भी कंठी से रिक्त नहीं रहना चाहिए दियान रखना और मस्तक पर भाल पर सुन्दर उर्द्व पुंड्र तिलक होना चाहिए अरे भई आप तो जिस खेत्र में रहते हैं यहां तो यह वचन चरितार्थ होता है यह कंठ लगन तुलशील लिना मैं स्वयम गौरवानवित अनभव करता हूं जब इस खेत्र में आता हूं जब देखता हूं यहां के वैश्नव जनों के हर मस्तक पर भगवान का दिब्य तिलक है और हर कंठ में सुन्दर कंठी की माला है आप जैसे भगवत जनों को प्राप्त करके तो कोई भी गुरु स्वयम को गौरवानवित अनभव करेगा यह ऐसा दिब्यक्षित है तो जब अवश्य करोगे माला कंठी जो है वो पहन के रखोगे दोहरा कंठी और तिलक लगाओगे रोज ठीक है ध्यान रखना हम नहीं तो मैं सब की रिपोर्ट लेता रहूंगा